श्रेयान् स्वधर्मो विगुणा परधर्मात् स्वनुष्ठितात् स्वधर्मे निधनं श्रेय परधर्मो भयावह। सुंदर रूप से अनुष्ठित परधर्म की अपेक्षा गुण रहित होने पर भी निज धर्म श्रेष्ठतर है। अपने धर्म के पालन में मृत्यु भी कल्याणकारी है, दूसरों का धर्म भययुक्त या हानिकारक है। Shrimad Bhagwad Gita अध्याय तीन, श्लोक नंबर थर्टी फाइव। हम दो हैं और ये जो दो हैं इनका कोई मिलन नहीं हो सकता और इन दोनों को एक साथ ही रहना है तो कैसे रहें? दोनों को भले ही एक ही घर में रहना है, पर अपना एक काम करे और दूसरा अपना करे, ये मनुष्य की स्थिति है। जैसे एक जोड़ा हो जिसे रहना एक ही घर में है, संबंध विच्छेद नहीं हो सकता। उस घर का नाम क्या है? शरीर। उसके भीतर दो रहते हैं, पुरुष और प्रकृति। दोनों को एक ही साथ रहना है जब तक जीवन है, क्योंकि दोनों में आयामगत अंतर है। शरीर घर है, इसके भीतर पुरुष और प्रकृति रहते हैं। उन्हें हमेशा साथ ही रहना होगा, लेकिन वह साथ भी नहीं रह सकते। तो अध्यात्म बस यही सिखाने की कला है कि फिर कैसे जिएं, ये जो गृह क्लेश है इसमें निपटे कैसे। उसका तरीका भगवान श्री कृष्ण ने बताया, इंद्रियों को माने प्रकृति को अपना काम करने दो, उसकी अपनी रुचियां हैं, और अर्जुन तुम अपना काम करो, ना तुम उसमें बाधा डालो, ना तुम उसे अनुमति दो अपने में बाधा डालने के लिए। वो अपना करे, तुम अपना करो, बस। और उसके प्रति सम्मान रखो, नमन ही कर लिया करो, उसको नमस्कार करो, अपना काम करो। ये है कर्म योग। जीवन अपना ऐसा रखो कि तुम्हारे चेहरे से तेज फूटे, वाणी तुम्हारी ऐसी हो कि व्यर्थ बातचीत देर तक चल ही ना पाए। कोई आए तुम्हारे पास और कोई उलझलूल बातें करे तो तुम बस एक नज़र कर दो उसकी ओर और उसकी आवाज़ गले में ही रुक जाए, ऐसी तुम्हारी नज़र होनी चाहिए। तुम्हारा अगर चेहरा ही ऐसा है कि वह अपमान को आमंत्रित कर रहा है तो लोग आकर अपमान ही करेंगे। जो सत्य के सामने नहीं झुकेगा उसे ना जाने कितनों के सामने झुकना पड़ेगा, और जो सत्य के सामने झुक गया वह अब किसी के सामने नहीं झुकता। तुम्हारे सर को यदि बार बार झुकना पड़ता है तो ये जान लो, जहाँ झुकना चाहिए वहाँ नहीं झुका। एवं प्रवर्तितं चक्रम नानुवर्तेयति अघायुरिन्द्रियरामो मोघम पार्थ सजीवती। अर्जुन, इस प्रकार प्रवर्तित कर्म चक्र का जो अनुसरण नहीं करता वह इंद्रिय सुखासक्त पापी व्यर्थ ही जीता है। Shrimad Bhagwad Gita, अध्याय तीन, श्लोक नंबर सिक्सटीन। कृष्ण की तरह होने का अर्थ है, जीवन को यज्ञ बना दो, तुम्हारे पास जो भी कुछ है उसको भेंट करते रहो, ऊंचाई और ऊंचाई की तरफ। सबसे महत्वपूर्ण हमारे पास जो संसाधन है वह क्या है? समय। जीवन ही अपना समय लगाना है चेतना को ऊंचाई देने की तरफ। जीवन के हर निर्णय में बात यही होनी चाहिए कि जो मैं निर्णय करने जा रहा हूँ, छोटा निर्णय या बड़ा निर्णय कोई भी, इसका मेरे मन पर क्या असर होगा। बाकी बातें एक तरफ, बाकी सब बातें एक तरफ, क्योंकि एक ही चीज़ है जिसका महत्व है, वह है चेतना। अपना सब कुछ होम कर दो दो चेतना को उठाने के लिए। श्री कृष्ण कह रहे हैं, ऐसे मैं जीता हूँ, ऐसे ही तुम जियो। और कोई इच्छा रखनी ही नहीं है। निष्काम होने का अर्थ यही है कि एक ही कामना रहेगी, चेतना को ऊपर उठाने की। चेतना जब ऊपर उठती है तो कृष्णत्व कहलाता है। तो कृष्ण की कामना रहेगी, बस और कोई कामना नहीं रहेगी।